So what's up guys, Diffy JJ here and welcome back to my new video और last video में मैंने आपको बताया था कि कैसे आप अपने custom preset बना सकते हैं आज की इस short video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने preset को export कर सकते हैं और कई लोग अपने preset fail भी करते हैं इस तरह से same preset multiple user यूस कर सकते हैं So let's get into the video right now तो जो लास्ट वीडियो में हमने preset बनाया था उसे ही हम इस वीडियो में export करेंगे तो उसके लिए हम effect में जाएंगे preset और यह कुछ custom preset है जो मैंने बनाय हुए हैं तो हमने लास्ट टैम बनाया था closing उस पे right click करेंगे export preset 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 को नाम देंगे हम और उसके बाद save पे click करेंगे और finally जो preset था वो export हो चुका है और हम अपनी जो location थी उस पर चेक कर लेते हैं तो यह closing preset export हो चुका है अब हम इसे किसे भी प्रीमेर प्रो में यूज़ कर सकते हैं simply preset को इंपोर्ट करके इसे के साथ मिलता हूँ मैं आपको झाल सकते हैं